Hi guys, welcome to MBA Pathshala. So आज हमारा Proportion & Variation का थर्ड क्लास है, ठीक है। इससे पहले दो क्लासेस हम और ले चुके हैं Proportion & Variation के। उन क्लासेस के लिंक आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, ठीक है। तो बाकी के जो हमारे और कॉन्सेप्ट बचते हैं Proportion & Variation के, वो हम अपने इस वीडियो में करेंगे। इसके बाद एक वीडियो और आएगा और ये Proportion & Variation पूरी तरह से फिर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। चलो देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। So this is a third video on Proportion & Variation, ठीक है। तो मेरा नाम है Udit Saini, ठीक है, and this is my profile. इस तरह से मेरी प्रोफाइल अनअकैडमी पर आप लोग देख सकते हो, वहां पर आप मुझे फॉलो भी कर सकते हो। और अगर आप लोग अनअकैडमी प्लस या आइकॉनिक का सब्सक्रिप्शन लेने का प्लान कर रहे हो तो आप लोग ये Discount कोड यूज कर सकते हो, इससे आपको मैक्सिमम अवेलेबल Discount मिल जाएगा, ठीक है। चलेगा, so this is our official Telegram channel MBA Pathshala. MBA Pathshala को आप लोग ज्वाइन कर लेना, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर आपको इन सभी सेशंस के क्वेश्चंस की पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। और अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा YouTube Channel सब्सक्राइब नहीं करा है तो YouTube Channel को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। चलेगा, तो आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग क्या होगा। सेशन थर्ड है Proportion & Variation का। तो हमारा पहला क्वेश्चन ये रहा, हमने लास्ट क्लास में इसी तरह के क्वेश्चन से करे थे कुछ। अब देखते हैं जरा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। P Q and R are three quantities, P Q R three quantities हमारे पास हैं। P varies directly, P varies directly with the sum of Q and R, ठीक है। हमें क्या बोला जा रहा है देखते हैं। P varies directly, P P varies directly with the sum of Q and R, ये बोला जा रहा है अपन लोगों को, ठीक है। ये रिलेशन दिया हुआ है। तो यहां से अगर मैं देखूं तो जो P है वो इक्वल्स हो जाएगा K Q plus R के, ये अपन लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। ये लास्ट क्लास में हम लोगों ने इस तरह के क्वेश्चंस बहुत ज्यादा सॉल्व किए थे। प्रोपोर्शनलिटी के साइन से इक्वल्स टू में कैसे पहुंचना है, तो एक वेरिएबल K इंट्रोड्यूस हो जाता है। If both Q and R decreases by one, अब देखो यहां पर क्या बोला जा रहा है, this is our main equation, ये हमारा मेन इक्वेशन बोला जा रहा है if both Q and R decreases by one, यदि मैं Q और R दोनों को वन से डिक्रीज करता हूं, यदि मैं Q और R दोनों को वन से डिक्रीज करता हूं, ठीक है, तो find the change in P, तो P में क्या चेंज हो जाएगा हमसे पूछा जा रहा है। देखो यार, यहां पर सिर्फ P Q R ही नहीं है क्वेश्चंस में, इसको तरह क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना है, कैसे सोचना है। यहां पर सिर्फ P Q R ही नहीं है, उसके अलावा K एक कांस्टेंट भी यहां पर है। जब तक मुझे K का वैल्यू नहीं पता लगेगा तब तक मैं इनके चेंजेस के बारे में डिस्कशन नहीं कर सकता। आप बोलोगे सर अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन ये एज इट इज है, हमें नहीं पता है कितना हो जाएगा, बट क्वेश्चन में बोला जा रहा है सर Q वन से कम हो गया तो Q माइनस वन हो गया, R भी वन से कम हो गया तो R माइनस वन हो गया। अब K के बारे में तुम्हें कुछ मालूम ही नहीं है, जब तक तुम्हें K का वैल्यू मालूम नहीं होगा तो तुम यहां से P का वैल्यू नहीं निकाल सकते, तो तुम P का वैल्यू नहीं निकाल सकते। समझ रहे हो आप मेरी बात? जब तक हमें K का वैल्यू मालूम नहीं होगा तो it all depends on the variable K। यहां पर सब कुछ कांस्टेंट K, ये सब कुछ किस पे डिपेंड करता है, कांस्टेंट K पे डिपेंड करता है। तो हमें K का वैल्यू मालूम नहीं है, इसीलिए हम यहां पर क्या कर सकते हैं, P में नहीं बता सकते P में कितना चेंज होगा, ठीक है। कुछ बच्चे बोलते हैं सर ये भी माइनस वन ही हुआ, ये भी माइनस वन हुआ तो P माइनस टू हो जाएगा। अरे इक्वेशन नहीं है ना, अगर इक्वेशन होता है कि P is equal to Q plus R, तो तब तो हम बोल सकते थे कि सर ये भी माइनस वन हो रहा है, ये भी माइनस वन हो रहा है, तो ओवरऑल P माइनस टू हो जाएगा, अगर ये इक्वेशन होता, ठीक है। बट यहाँ पर K भी एक कांस्टेंट है, जब तक हमें K के बारे में पता नहीं लगेगा तो हम कैसे निकाल सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए जो इस क्वेश्चन का आंसर होगा वो होगा कैन नॉट बी डिटरमाइंड, ठीक है। हम वैल्यू नहीं निकाल सकते कि P में क्या चेंजेस आएंगे, ठीक है। So this was the first question of today session, ठीक है। आई होप आपको समझ में आया होगा। आप देख रहे होंगे कि Q और R की जो डिपेंडेंसी है वो K पे भी डिपेंड कर रहा है, ठीक है। तो इसलिए the answer to this question is can not be determined. Now this is a question, एक बार इसको ट्राई करो आप लोग, रीड करो सबसे पहले, सबसे पहले रीड किया करो, वीडियो पॉज करके खुद ट्राई किया करो, ठीक है। वॉल्यूम ऑफ अ कोन, किसी भी कोन का जो वॉल्यूम है, ठीक है, volume of a cone varies jointly as the area of its base and its height. सबसे पहली बात, इसके लाइन का मतलब क्या है, इस लाइन का मतलब क्या है हमें सबसे पहले पता लगाना है। जो कोन का वॉल्यूम है, जो वॉल्यूम ऑफ कोन है, वेरीज ज्वाइंटली, डायरेक्टली वेरी करता है area of base into height, इस पे वेरी करता है हमारा वॉल्यूम ऑफ कोन। ये बात आपको समझ में आ रही होगी, volume of cone varies jointly as the area of base and its height, ठीक है। The volume of cone whose base area is A, एक कोन है जिसका बेस का एरिया कितना है, ए है। यहां पर पता what is A, A is the base area, ठीक है। हाँ, बेस एरिया को मैंने ए माना हुआ है, ठीक है, हाइट तो उसकी टेन है ही। अब इसको करने के दो तरीके हैं। देखो वॉल्यूम ऑफ कोन को मैं बोल सकता हूं ना के एरिया इनटू हाइट बोल सकता हूं ना मैं, किसी को कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना, ठीक है। अब यहां पर क्या बोला जा रहा है, उसने बोला है कि हमारे पास एक कोन है जिसका बेस एरिया ए है और हाइट टेन है, उसका वॉल्यूम 270 है, ठीक है। यानी कि हमें वॉल्यूम ऑफ कोन भी पता है, के हमें नहीं पता है, ए पता है, हाइट भी पता है, ठीक है। फिर हमें बोला जा रहा है find the volume of a cone whose base area is 2a। अब हमें उस कोन का वॉल्यूम निकालना है जिसका बेस एरिया 2a है और हाइट कितना है, 30 है। जिसका बेस एरिया 2a है और हाइट कितना है, 30 है। तो व्हाट आई सजेस्ट यू, हम लोग मान लेते हैं कोन वन, कोन वन वो वाला कोन है जिसका बेस एरिया ए था, कोन टू वो वाला कोन है जिसका बेस एरिया 2a था। अब मैं क्या करने वाला हूं एग्जाम में, देखो मैं कैसे करता हूं, मैं ऐसे इनका Ratio निकाल रहा होता अपने इस मेन इक्वेशन का यूज करके। तो volume of cone one upon volume of cone two, volume of cone one upon volume of cone two equals to K area of cone one, area of base of cone one into height of cone one upon K तो कांस्टेंट है, के ही रहेगा, Area of base of cone two into height of cone two. अब मैं यहां पर वैल्यू पुट करता, इससे फायदा क्या होता है, इससे फायदा क्या होता है, के का वैल्यू निकालने की जरूरत नहीं होती, के से के क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। इनका वैल्यूज अपने को पता है। वॉल्यूम ऑफ कॉन वन कितना है गाइस, 270 है। वॉल्यूम ऑफ कॉन वन कितना है, 270 है। वॉल्यूम ऑफ कॉन टू मुझे फाइंड करना है, वॉल्यूम ऑफ कॉन टू मुझे फाइंड करना है। Area of base of cone one जिसका वॉल्यूम 270 था, उसके बेस का एरिया कितना था, ए था। उसके बेस का एरिया कितना था, ए था, और उसकी हाइट कितनी थी, 10। उसकी हाइट कितनी थी, 10, ठीक है। एंड जो हमारे पास दूसरा कोन था उसका बेस का एरिया कितना था, 2a था, और उसकी हाइट कितनी थी हमारे पास, 30। अपने को ये सॉल्व करना है और आंसर आ जाएगा सीधा। इसमें थोड़ा कैलकुलेशन हमारी कम हो जाती है, काम वही किया है, जस्ट मैंने Ratio ले लिया, volume of cone one and volume of cone two का Ratio लिया। वॉल्यूम ऑफ कोन वन कितना होगा, के तो कांस्टेंट है, area of base of cone one, height of cone one. नीचे वॉल्यूम ऑफ कोन टू की बात करिए, उसके बेस के एरिया को मैंने ए टू माना है, हाइट एच टू मानी है, के तो यहां पर भी कांस्टेंट है। सॉल्व कर लीजिए बस, देखो ए से ए रिड्यूस हो जाएगा, इसको देखो ध्यान से, ए से ए क्या हो जाएगा रिड्यूस, इस जीरो से ए जीरो रिड्यूस हो जाएगा, तो वॉल्यूम ऑफ कोन टू हमारे पास कितना आ जाएगा, जरा देखो, volume of cone two, two into three six, two seventy, two seventy into six is the volume of cone two, two seventy into six is the volume of cone two. आप लोग सॉल्व कर सकते हैं, दिस इज अराउंड हमारा 1620 आएगा, है ना, ठीक है, देख लेना जो भी आएगा, 1620 सेंटीमीटर क्यूब हमारा इसका वॉल्यूम, ठीक है। So this was the question based on the variation concept. ये भी हमारा Variation के कॉन्सेप्ट पे बेस्ड क्वेश्चन था। क्वेश्चन को रीड किया करो, देखा करो क्या दिया हुआ है, ठीक है, हाँ रीड जरूर किया करो क्वेश्चन को, जब तक आप रीड नहीं करोगे हमसे क्या पूछा जा रहा है तब तक बहुत दिक्कत है, ठीक है। आपको एक बार रीड करके इसको समझना है, फिर सॉल्व कर पाओगे ना, ठीक है। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जरा। अब सेम क्वेश्चन उसी कॉन्सेप्ट पे एक बार इसको ट्राई करो जल्दी से, ठीक है, ट्राई दिस वन गाइस, इसको ट्राई करो। चलिए, the area of square varies with the square of its diagonal, ठीक है, जो स्क्वायर का एरिया है वेरी करता है स्क्वायर ऑफ इट्स डायगोनल से, ठीक है, यानी कि एरिया ऑफ स्क्वायर, एरिया जो वेरी करता है डायगोनल के स्क्वायर से वेरी करता है, हमें ये दिया हुआ है, हमें ये गिवन है गाइस, हाँ this is given in the question.
ये हमें क्वेश्चन में गिवन है, ठीक है। अब यहां से मेरे अकॉर्डिंग क्या बन जाएगा, area is equals to K D square, ये बन जाएगा। अब देखते हैं हमें आगे क्या बोला जा रहा है। Area of a square whose diagonal measure is 8 unit, जिसके डायगोनल का जो मेजर है वो 8 यूनिट्स है, उसका एरिया 32 है। जिसका डायगोनल 8 है उसका एरिया 32 है। तो हमें बताना है find the diagonal of a square, हमें स्क्वायर का डायगोनल बताना है जिसका एरिया कितना है, 72 है। तो अगर हम यहाँ पर देखें तो मैं अगेन यहाँ पर करने वाला हूं area of first square, area of second square is equals to K constant है एंड डायगोनल 1 का स्क्वायर अपॉन के तो कांस्टेंट है, डायगोनल 2 का स्क्वायर, ठीक है। इसको सॉल्व कर लेंगे बस, अब हम लोग कुछ नहीं करना, हमें यहाँ पे वैल्यू पुट करना है, हमें कुछ नहीं करना, हमें यहाँ पर क्या करना है, वैल्यू पुट करना है, ठीक है, यस। तो फर्स्ट एरिया जो हमारे पास है, फर्स्ट स्क्वायर का एरिया कितना है 32 और सेकंड वाले का एरिया कितना है हमारे पास 72, ठीक है। के से के रिड्यूस हो जाएगा। डायगोनल 1 जो हमारे पास डायगोनल 1 है, डायगोनल 1 उसकी लेंथ कितनी थी 8, तो ये इधर हो जाएगा हमारे पास 8 का स्क्वायर, ये दिस इज 8 का स्क्वायर 8 इंटू 8। जो डायगोनल 2 है उसकी लेंथ अपने को मालूम नहीं है तो उसको D2 का स्क्वायर एज इट इज लिख लेते हैं, ठीक है। इसको सॉल्व करें थोड़ा सा, 8 इंटू 8 कितना होता है 64 होता है ना, इससे इसको रिड्यूस करेंगे तो यहाँ पर 2 आएगा ना, तो यहाँ पे डायगोनल 2 का जो स्क्वायर आएगा वो कितना आएगा 144, डायगोनल 2 का जो स्क्वायर आएगा वो कितना आएगा 144। तो यहाँ पर डायगोनल 2 का वैल्यू कितना होगा 12 होगा, डायगोनल 2 का वैल्यू कितना होगा 12 होगा। तो 12 यूनिट्स का वो डायगोनल होना चाहिए जिसका एरिया कितना है 72 है। आई होप आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आया होगा कि मैंने इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया है, ठीक है। होप सो आप लोगों को ये भी समझ में आया होगा, ठीक है। सेम क्वेश्चन था, ठीक है, हाँ सेम क्वेश्चन था, कोई भी दिक्कत नहीं है। देखो यूजुअली अगर वेरी लिखा हुआ है ना तो आप डायरेक्टली वेरी लोगे, बट अगर इनवर्सली होगा तो ना तो इनवर्सली मेंशन करेगा क्वेश्चन में। बाय डिफॉल्ट हम डायरेक्टली लेते हैं, कभी कभी कुछ बच्चा बोल देता है सर इस क्वेश्चन में आपने डायरेक्टली कैसे ले लिया, वेरीज ज्वाइंटली। और वैसे हमें पता भी होना चाहिए जो कोन का वॉल्यूम होता है, जो हमारे पास कोन का वॉल्यूम होता है, जो हमारे पास वॉल्यूम ऑफ कोन होता है, अगर आप लोगों को पता है, वो होता है one by three area of base, area of base into height, ठीक है। ये हमारे पास वॉल्यूम ऑफ कोन होता है। वन बाय थ्री तो एक कांस्टेंट है, कोन का, कोन का जो सरफेस होता है, जो बेस होता है वो सर्कल होता है, उसका एरिया पाई आर स्क्वायर होता है और हाइट क्या इतना होता है एच। तो ये हमारे पास कोन का वॉल्यूम होता है, ये वो कांस्टेंट है।
ठीक है। हाँ, तो यहां पर हमने उसी का यूज किया, area of base into height, directly vary होता है ना, इसे डायरेक्टली लिखा। और आपको पता भी होना चाहिए, आप मेंसुरेशन में पढ़ोगे भी, अगर ये कोई स्क्वायर है, ये कोई स्क्वायर है, ये इसका डायगोनल है डी, तो जो इस स्क्वायर का एरिया होगा ना वो होगा D square by two, D square by two भी स्क्वायर का एरिया होता है, D square by two भी स्क्वायर का एरिया होता है, ये बात भी आप लोगों को पता होनी चाहिए, ठीक है। तो उन्हीं के बेसिस पे दोनों क्वेश्चंस बने हैं, उन्हीं के बेसिस पे इन दोनों क्वेश्चंस की फ्रेमिंग हुई है गाइस, ठीक है। एक बार इसको भी ट्राई करिए आप लोग इस क्वेश्चन को, ये क्या बोलता है, try this one also. For a given distance speed is inversely proportional. अब देखो यहां पर मेंशन्ड है, इनवर्सली है, inversely proportional to the time taken, speed is inversely proportional to the time taken, ये हमें दिया हुआ है और ये तो हमें पता भी है बचपन से। वैसे स्पीड ज्यादा होगा तो Time कम होगा। Raju would take six hours to cover if his speed was 50 kilometre per hour. तो यहां से मैं बोल सकता हूं हमारी जो इक्वेशन बनेगी, speed is equals to K one upon T, speed is equals to K one upon T, यही बनेगी, है ना। तो यहां से अगर मैं ध्यान से देखता हूं, स्पीड कितनी थी उसकी, 50 किलोमीटर पर आवर थी, ठीक है। स्पीड उसकी कितनी थी, 50 किलोमीटर पर आवर। या तो आप इसको डिवाइड कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, डिवाइड भी कर सकते हो। तो speed one upon speed two, K one upon time one and K one upon time two. जब स्पीड वन थी तो Time टी वन था, स्पीड टू थी Time टी टू था, इससे रिड्यूस हो जाएगा। अब देखो हमें कुछ दे रखा होगा इसने सॉल्व करने के लिए। पहले वाले केस में स्पीड कितना है, 50 है, दूसरे वाले केस में स्पीड कितना है, 100 है। यहां पर Time कितना था पहले वाले केस में, हमारे पास सिक्स आवर्स का Time था, तो this is one by six. दूसरे वाले केस का Time बताना होगा मुझे, ठीक है, फाइंड the time, time बताना है तो उसको वन अपॉइंट टी टू, इसको सॉल्व करेंगे तो वन बाई टू आ जाएगा, इधर आ जाएगा वन बाई टू, इधर हो जाएगा हमारे पास टी टू बाय सिक्स। इससे इसको उड़ाया तो टी टू का वैल्यू कितना आ गया हमारे पास, three hours, which is the correct answer to this question and this is an option B. ये हमारे पास ऑप्शन बी में है। बिल्कुल तीनों के तीनों क्वेश्चन सेम पैटर्न पर बेस्ड थे, जिसमें एक फॉर्मूला बेस्ड और वेरिएशन के कॉन्सेप्ट यूज हो रहे थे। एक फॉर्मूला होता है ना, स्पीड हमारा इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है Time के, पता ही होगा आप लोगों को। एक में हम लोगों ने वॉल्यूम वाला कॉन्सेप्ट यूज करा, एक में हमने स्क्वायर वाला कॉन्सेप्ट यूज किया। तो ये तीनों क्वेश्चन हमारे सेम कॉन्सेप्ट पे यूज थे। अगले जो हमारी वीडियो आएगी उसमें मैं आप लोगों को बताऊंगा कि हमारे पास वेरिएशन के कुछ क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है, जिसमें डायमंड होता है या कुछ स्टोन होता है, वो टूट जाता है, टूटने के बाद उसका वैल्यू कम हो जाता है। एंड एक हमारे पास और एक होता है, एक अमाउंट कुछ फिक्स वेरी करता है, कुछ वेरिएबल होता है, वो वाला भी मेरे को बताना है, ठीक है। तो अगली वीडियो में वो दोनों कॉन्सेप्ट देखेंगे हम लोग, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही। Do share the link of this session guys. बाकी वीडियो के लिंक्स आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे इस वीडियो के, ठीक है।
प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मैंने ऑलरेडी Ratio के कवर करा रखे हैं, आप लोग उनको देख सकते हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की एक कंप्लीट पीडीएफ बनाकर मैंने टेलीग्राम पर डाली हुई है MBA Pathshala पर, तो उस पीडीएफ में क्वेश्चंस हैं, आप उनको ट्राई करो और वीडियो सॉल्यूशन देखते रहो नीचे। ये सब आपको मिलेगा टेलीग्राम पर, ठीक है। टेलीग्राम पर बहुत ज्यादा एक्टिव रहना है, ठीक है गाइस। इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, बाय बाय।